हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पॉलिटिकल GEOGRAPHY के एक नए टॉपिक को शुरू करने जा रहे हैं, a unified field theory of political GEOGRAPHY, यानी कि क्षेत्रीय एकरूपता का सिद्धांत। राजनीतिक भूगोल के संकल्पनात्मक विकास में हॉटशॉन का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। एक क्रमबद्ध विषय के रूप में किसी राज्य के राजनीतिक भूगोल का अध्ययन करने के लिए सर्वप्रथम उन्होंने आकारिकी उपागम यानी कि मॉर्फोलॉजिकल अप्रोच का विकास किया, जो वास्तव में हेटनर से प्रभावित विचारधारा थी और जर्मनी में इसी की सहायता से राज्य के राजनीतिक भूगोल के अध्ययन पर बल दिया जाता था। कालांतर में 1950 के आसपास हॉटशॉन ने राज्य के विभिन्न क्षेत्रों के मध्य कार्यात्मक संबंधों पर बल देते हुए राजनीतिक भूगोल में कार्यात्मक उपागम का विकास किया। उसके अनुसार राजनीतिक भूगोल के अध्ययन का उद्देश्य राज्य और उसके क्षेत्रीय इकाइयों के अंतर संबंधों का विश्लेषण करना है। जॉन्स से उन्नीस सौ चौवन में राजनीतिक भूगोल के विधि तंत्रात्मक विकास का अध्ययन करते हुए यह निष्कर्ष निकाला कि राज्य के राजनीतिक भूगोल का अध्ययन करते समय राज्य के ऐतिहासिक विकास, क्षेत्रीय संरचना और कार्यात्मक अंतर संबंधों का अलग-अलग अध्ययन नहीं करना चाहिए, बल्कि तीनों को मिलाकर ही राज्य इकाई का संपूर्ण अध्ययन किया जा सकता है। वस्तुतः इस दृष्टिकोण को अपनाते हुए जोन्स ने विटल्शी, हॉटशॉन और गॉटमैन की विधि तंत्रात्मक विचारधाराओं को मिलाकर अपना क्षेत्रीय एकरूपता का सिद्धांत प्रतिपादित किया। एकरूपता में उक्त तीनों भूगोलवेत्ताओं के विचारों का समन्वय किया गया, इसलिए इस सिद्धांत को क्षेत्रीय एकरूपता का सिद्धांत कहते हैं। इसी सिद्धांत की व्याख्या जॉन्स ने राज्य की उत्पत्ति से लेकर उसके विभिन्न तत्वों के अंतर संबंधों को स्थापित करते हुए की है। The idea area chain यानी कि विचार क्षेत्र श्रृंखला। कार्यात्मक उपागम के विपरीत किसी भी राज्य का सांगोपांग अध्ययन जॉन्स द्वारा प्रतिपादित विचार क्षेत्र श्रृंखला के माध्यम से किया जा सकता है। इसमें राज्य के धरातलीय अस्तित्व में आने के पूर्व से उसकी उत्पत्ति एवं विकास प्रक्रिया और बाद की संपूर्ण विशेषताओं का अध्ययन हो जाता है। विचार और क्षेत्र एक श्रृंखला के दो सिरे हैं। इस श्रृंखला को पूरा करते हुए गॉटमैन द्वारा प्रतिपादित गतिशीलता को मिलाकर तीन और तत्व बनाए जा सकते हैं। इस तरह यह श्रृंखला निम्न क्रम में बनती है: political area, decision, movement, field और पॉलिटिकल एरिया, यानी कि राजनीतिक विचार, निर्णय, गति, क्षेत्र और राजनीतिक क्षेत्र। जॉन्स ने यह स्पष्ट किया कि यह पूरी श्रृंखला लोहे की श्रृंखला नहीं है जो अलग-अलग कड़ियों में विभाजित रहती है।
बल्कि यह एक नदियों के बेसिन और झीलों के क्रम के रूप में है, जिसमें विभिन्न नदियों और झीलें मिलकर एक प्रतिरूप का निर्माण करती है। ठीक उसी तरह से राजनीतिक विचार की उत्पत्ति किसी निर्णय से प्रभावित होकर गति से प्रक्रिया करके क्षेत्र राजनीतिक क्षेत्र को जन्म देती है। पॉलिटिकल आइडिया। राज्य का अध्ययन करते समय उसके ऐतिहासिक विकास प्रक्रिया का भी अध्ययन आवश्यक है, क्योंकि इससे राज्य के राजनीतिक अवधारणा का पता चलता है। यह राजनीतिक अवधारणा राज्य संबंधी विचार या फिर कोई विचार हो सकती है। वास्तव में राज्य संबंधी विचार पहले मानव मस्तिष्क में ही उत्पन्न होता है। जैसे कहा जाता है कि युद्ध सर्वप्रथम मानव मस्तिष्क में उत्पन्न होता है। सर्वप्रथम एक मानव समूह में यह राज्य संबंधी विचार उत्पन्न होकर कालांतर में धीरे-धीरे अन्य समूहों में फैल जाता है। इस तरह राज्य के उत्पन्न होने से पहले ही उसकी अवधारणा वहाँ के लोगों में व्याप्त रहती है। डिसीजन। राज्य संबंधी विचारधारा के विकास के बाद क्रिया प्रारंभ होती है, क्योंकि उक्त विचारधारा को अधिकाधिक लोगों का समर्थन मिलता जाता है और उसे वास्तविकता में बदलने के लिए राजनीतिक सैनिक कूटनीति का कार्य प्रारंभ होता है। उसी समय राजनीतिक निर्णय लिया जाता है, अर्थात राज्य संबंधी विचारधारा को कार्य रूप में परिणित करने हेतु राजनीतिक निर्णय आवश्यक हो जाता है। मूवमेंट, गति। किसी भी समुदाय द्वारा लिया गया राजनीतिक निर्णय गति द्वारा ही क्षेत्रीय प्रसार को प्राप्त करता है। निर्णय स्वाभाविक रूप से एक समूह द्वारा एक केंद्र पर ही लिया जाता है, लेकिन एक व्यक्ति या समूह में दूसरे व्यक्ति या समूह तक यह धीरे-धीरे पहुँचता रहता है। वर्तमान समय में रेडियो, टीवी आदि संचार साधनों द्वारा यह शीघ्रता से फैल रहा है। फिर भी केंद्र से जितने दूर यह निर्णय पहुँचता है, उतने क्षेत्र के लोग आपस में एक समूह सामूहिक राजनीतिक विचारधारा विकसित कर लेते हैं। फील्ड, क्षेत्र। गति किसी क्षेत्र से ही संबंधित होती है। यह तथ्य बल्कि इस तथ्य के विपरीत मानव का राजनीतिक व्यवहार स्थायी रूप से किसी क्षेत्र में निश्चित नहीं रहता। जोन्स के अनुसार यह आवश्यक नहीं कि गति और क्षेत्र एक दूसरे के समान हो। वास्तव में क्षेत्र समय और स्थान के संदर्भ में अपना अस्तित्व रखता है। इसलिए राज्य विकास प्रक्रिया में गति समय और स्थान के संदर्भ में किसी क्षेत्र से संबंधित होती है, जहां राजनीतिक निर्णय स्वाभाविक रूप से पहुंचकर क्षेत्र से संबंधित हो जाता है। पॉलिटिकल एरिया। राज्य विकास की अवधारणा प्रारंभिक रूप में राज्य संबंधी विचारों से प्रारंभ होकर अंत में क्षेत्रीय रूप में अस्तित्व में आती है तथा धीरे-धीरे वही क्षेत्र राजनीतिक क्षेत्र अथवा राज्य बन जाता है। इस अंतिम चरण में राजनीतिक विचार एक संगठित राजनीतिक इकाई के रूप में धरातलीय क्षेत्र के रूप में अवतरित होता है।
The study of national power. इस सिद्धांत की अध्ययन परिधि में राष्ट्र शक्ति का भी अध्ययन लाया जा सकता है। यदि शक्ति की भागीदारी किसी निर्णय में है और राष्ट्र संबंधी विचार के पीछे शक्ति आवश्यक है तो इससे गति उत्पन्न हो सकती है। इस तरह शक्ति विश्लेषण इस सिद्धांत द्वारा संभव हो जाता है। The study of boundaries. राजनीतिक भौगोलिक रूप में सीमाओं के अध्ययन में भी क्षेत्रीय एकरूपता का सिद्धांत उपयुक्त है। सीमाएँ एक रेखा के रूप में दो राज्य इकाइयों को अलग करती है। वास्तव में भौगोलिक रूप में ये सीमाएँ एक क्षेत्र में होती हैं और वह सीमांतीय क्षेत्र होता है, जिसमें सीमा रेखा गति के कारण ही संभव होती है। कभी-कभी यह सीमांतीय क्षेत्र सीमांत, अंतस्थ राज्य या राजनीतिक इकाई के रूप में विकसित हो जाता है। इस प्रकार सीमाओं की उत्पत्ति से लेकर उससे संबंधित क्षेत्र का अध्ययन इस विधि से किया जा सकता है। The study of Capitals. क्षेत्र एकरूपता के सिद्धांत द्वारा राजधानी या नगरों का राजनीतिक भौगोलिक अध्ययन किया जा सकता है, क्योंकि किसी भी संगठन राजनीतिक संगठित राजनीतिक इकाई में केंद्रीय प्रशासन के लिए राजधानी बनाने का निर्णय लिया जाता है। फिर किसी क्षेत्र का चयन करके राजधानी नगर का विकास करते हैं। कालांतर में राजधानी क्षेत्र का विकास गति के कारण संभव हो जाता है। इसी प्रकार प्राइमेट नगर का भी अध्ययन किया जा सक-, सकता है। क्षेत्र एकरूपता का के सिद्धांत का महत्व यह है कि यह गत्यात्मक सिद्धांत है और इसका प्रयोग एक संगठित इकाई के रूप में राज्य के अध्ययन के साथ-साथ असंगठित राजनीतिक क्षेत्र में भी अध्ययन में सहायक सिद्ध हो सकता है। यह सिद्धांत राजनीतिक भूगोल और राजनीति शास्त्र के सिद्धांतों को एकीकृत करने में सहायक है। यह राज्य के आकारिकी और कार्य और क्षेत्र तथा राज्य विकास की प्रक्रिया के बीच संपूर्ण सामंजस्य स्थापित करने में सहायक है। भौगोलिक कार्यों पर इसका दूसरा प्रभाव इस रूप में देखा जा सकता है कि यह नए प्रकार के भौगोलिक और मानचित्र को विकसित कर सकता है। प्रारंभिक रूप में मानचित्र भौगोलिक क्षेत्रों से ही संबंधित होते हैं, परंतु इस सिद्धांत द्वारा विचार क्षेत्र श्रृंखला के विभिन्न तत्वों से संबंधित आंकड़ों द्वारा मानचित्रण किया जा सकता है। यह और अधिक भौगोलिक है क्योंकि इसका सार तत्व भौगोलिक क्षेत्र से ही संबंधित है। थैंक्स.